कर नित कर ही राम पद पूजा, राम भरोस हृदय नहीं दूजा। कुंभ राशि के जो जातक हैं, राहु महाराज आपकी कुंडली के किस भाव में विद्यमान है, साथ ही साथ राहु महाराज की जो पांचवी दृष्टि है, सातवीं दृष्टि है, नौवीं दृष्टि है, वो आपके कुंडली के किस भाव पे पड़ रहा है, राहु महाराज का परिवर्तन कब होगा, किस तारीख को होगा, राहु महाराज यहाँ पे आपको शुभ परिणाम दे रहे हैं या गलत परिणाम दे रहे हैं। आपके कुंडली में साढ़े साती भी लगा हुआ है, शनि महाराज इस समय वक्री के भी अवस्था में है, तो यहाँ पर राहु का रिजल्ट आपके लिए क्या निकल के आता है, ये वीडियो स्पेशल राहु के लिए है। राहु कुंभ राशि को इस समय क्या क्या रिजल्ट दे रहे हैं, पिछले सात से आठ महीने में आप अनुभव करिएगा, जो मैं बोल रहा हूं, जो मैं बताने जा रहा हूं, क्या आपके साथ वो घटना घटित हो रही है या नहीं। जय श्री महाकाल, मैं Rahul Tiwari आप सभी का आपका अपने इस चैनल में हृदय से स्वागत करता हूं। दोस्त, राहु महाराज आपके कुंडली के दूसरे भाव में बैठे हैं। दूसरा भाव जो होता है वो आपके बचत का होता है, वाणी का होता है। यहां से आपके कुटुंब को देखा जाता है, ब्लड रिलेशन को देखा जाता है। इस जगह पर राहु महाराज जी बैठे हुए हैं। कुंडली के सबसे ज्यादा मजबूत ग्रह सूर्य महाराज और चंद्रमा जी होते हैं। राहु जब अपनी चाल चलता है तो सूर्य पे भी ग्रहण लगा देता है और चंद्रमा पे भी ग्रहण लगा देता है। सूर्य महाराज ये आपके तन के और रोशनी के कारण है, तन और ज्ञान के कारण सूर्य महाराज। तो जब आपका तन साथ नहीं देगा और आपकी बुद्धि साथ नहीं देगी तो आप क्या कर पाएंगे यदि ग्रहण लग गया तो। और चंद्रमा आपके धन के प्रतीक हैं, मन के प्रतीक हैं, मन के कारक देव चंद्रमा हैं। यदि आपका तन मन धन ये तीनों सूर्य और चंद्रमा कंट्रोल करते हैं और इन्हीं के ऊपर ग्रहण लगाने का कार्य राहु करता है। अब आप सोच के देखिए, यदि आपके कुंडली में राहु ग्रहण लगा दे, हालांकि राहु ग्रह में आता ही नहीं है, छाया ग्रह में आता है, लेकिन फिर भी ऐसी युक्ति करता है, ऐसी चाल करता है जिससे सूर्य पे भी ग्रहण लग जाता है और चंद्रमा पे भी ग्रहण लग जाता है। अब आप सोच के देखिए कि राहु आपके कुंडली में कितना ज्यादा महत्व रखता है। राहु महाराज जिसके कुंडली में मजबूत होते हैं, ऐसे व्यक्ति वाणी में, बात करने में और एक्टिंग के लाइफ में, नेता अभिनेता यदि कोई कार्य कर रहे हैं, किसी के ऊपर अपना छाप छोड़ना हो, अपने व्यक्तित्व का प्रभाव छोड़ना हो, जिसका राहु तेज रहेगा ऐसे व्यक्ति प्रभावशाली होते हैं। कोई भी बात बोलेंगे तो उसके बात में वजन होता है, सामने वाला उसके बात को थोड़ा सा तवज्जो देता है। यदि आपके कुंडली के राहु कमजोर हैं तो आपकी बातों में हल्कापन रहता है, आप जो बोलोगे उसको कोई केयर ही नहीं करेगा।
राहु महाराज चांडाल ग्रह में आते हैं, पाप ग्रह में आते हैं। ऐसे कारक देव होने के बावजूद भी ये पाप ग्रह में, वैसे ये अमृत का पान किए हुए हैं। जब आपके कुंडली में अच्छी दृष्टि डालते हैं ना, तो आपके लिए शुभदायी परिणाम लाते हैं। अमृत के समान फल देने का कार्य राहु महाराज कर सकते हैं। केतु महाराज आपके मोक्ष के देवता हैं, मोक्ष दे, प्रदान कर सकते हैं। और कोई ग्रह आपको मोक्ष नहीं देता है, पर केतु महाराज आपको मोक्ष प्रदान कर सकते हैं। ऐसे देव हैं जिसके कुंडली में संत स्वभाव ज्यादा होता है, जो व्यक्ति संत के प्रति ज्यादा आभार व्यक्त करता है, ऐसे व्यक्ति के कुंडली में केतु मजबूत रहते हैं। और जो संतों का अनादर करता है, संतों को दूर करता है, ऐसे व्यक्ति की कुंडली में केतु महाराज नीच के होते हैं, उनके ऊपर नाराज रहते हैं हमेशा केतु महाराज। तो यहां पर राहु महाराज आपके कुंडली के दूसरे भाव में बैठे हैं। दूसरे भाव में बैठने का मतलब होता है, आप अनुभव करिए पिछले सात से आठ महीने में आप घोर संकट में चल रहे हो धन की व्यवस्था को लेकर। छोटे मोटे संकट नहीं आ रहे हैं, बीच बीच में घोर संकट का सामना आपको करना पड़ रहा है आर्थिक व्यवस्था का। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि थोड़ा बहुत आपको परेशानी हो रही है। कुंभ राशि के जो जातक हैं, धन की व्यवस्था को लेके आपके लिए बहुत ही ज्यादा समस्या पड़ रही है पिछले सात से आठ महीने में। जितना साढ़े साती का असर नहीं पड़ रहा है, उससे ज्यादा असर आपको राहु महाराज दे रहे हैं आपके कुंडली में। तो यहां पर राहु महाराज प्रथम भाव से दूसरे भाव में जो बैठे हैं, इस समय आपके कुंडली में राहु महाराज आपके धन की व्यवस्था को बिल्कुल चरमरा दिए हैं। वाणी पे आपका कंट्रोल नहीं है, आप किसी को कुछ भी बोले जा रहे हो, गलती आपकी है। मेहनत कर रहे हो आप, मेहनत बिल्कुल कर रहे हो, अच्छे दिशा में कर रहे हो, पर सब कुछ अच्छा चल रहा है, अचानक आपके मुख से कुछ ऐसी बातें निकल जा रही हैं जिसके वजह से सारा किया दिया व्यर्थ चला जा रहा है। कभी-कभी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है अपनी बात की वजह से, आपका दिमाग ही कार्य नहीं कर रहा है कि आपको करना क्या है। साथ ही साथ आपके जो रिलेशन वाले लोग हैं, ब्लड रिलेशन वाले लोग हैं, कुटुंब के लोग हैं, वो भी आपसे खपा हैं, नाराज हैं, क्योंकि राहु महाराज दूसरे भाव में बैठ के वाणी पे कंट्रोल करते हैं, धन पे कंट्रोल करते हैं, बचत पे कंट्रोल करते हैं, और यहां पर आपके कुटुंब को, ये तीनों को राहु महाराज आपके लिए इस समय गलत प्रवृत्ति में डाल रहे हैं, आपको परेशान कर रहे हैं। राहु महाराज की जो पांचवी दृष्टि है वो आपके कुंडली के छठे भाव पे पड़ रहा है, जहां से आपका रोग, शत्रु और ऋण देखा जाता है। आप अनुभव करिए, पिछले सात से आठ महीने में आपका ऋण और बढ़ गया है।
कम नहीं हो रहा है, बढ़ गया है पिछले सात से आठ महीने में। आप देखिए, जहां पे आपका कार्य हो जाना चाहिए था वहां पे अब नहीं हो रहा है। आपके अंदर टेंशन, डिप्रेशन ये सब दे रहे हैं। कहीं ना कहीं आपका जो शारीरिक क्षमता है वो कम हो रहा है। सोचना समझना आपको, आप अपने आप में वो जो कॉन्फिडेंस है वो नहीं ले पा रहे हो। राहु महाराज की जो सातवीं दृष्टि है वो आपके कुंडली के अष्टम भाव पे पड़ रहा है। यहां से जिस रहस्य को आप बचाना चाहते थे कि ये बात किसी को मालूम नहीं पड़नी चाहिए, वो बात लोगों को मालूम पड़ जा रहा है। रहस्य का उजागर हो जा रहा है, जिससे आपका घाटा हो रहा है, फायदा नहीं हो रहा है। ऐसा नहीं कि आपकी वाहवाही हो रही है, आपके प्रति गलत संदेश जा रहा है लोगों का। आपकी नियति साफ है, आप सही तरीके से किए हैं, लेकिन उसे गलत अंदाज से लोग प्रस्तुत कर रहे हैं। जिस चीज को आप बचा रहे हो वो चीज जा रहा है। तो यहां पर आपका ऐश्वर्य में कमी कर रहे हैं, रहस्य को उजागर कर रहे हैं सातवीं दृष्टि से, क्योंकि कुंडली का जो अष्टम भाव रहता है वो रहस्य का होता है, सुख का होता है, मृत्यु का होता है, आयु का होता है। तो यहां पर आपका पुरातत्व का विभाग पूरी तरह से हिला हुआ है राहु महाराज की वजह से। राहु महाराज की जो नौवीं दृष्टि है वो आपके कुंडली के दसम भाव पे पड़ रहा है। दसम भाव पे पड़ने का मतलब होता है यहां से आप जो कार्य कर रहे हो बिल्कुल ईमानदारी से कर रहे हो, बिल्कुल मेहनत से कर रहे हो, लेकिन उसका रिजल्ट आपको पिछले आठ महीने में जीरो मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा है, बिल्कुल मिल ही नहीं रहा है। लेकिन फिर भी आप उससे जूझ के लड़ के किसी तरीके से अपने आप को बाहर निकाल रहे हो, बाहर भी निकल रहे हो, लेकिन बहुत जूझना पड़ रहा है। और मैं आपको एक चीज और बताऊंगा कि आने वाले समय में आप निश्चित रूप से विजय को प्राप्त करोगे। आने वाला महीना जो है अगस्त महीने के बाद देखेंगे कि आपकी स्थिति परिस्थिति बहुत ही ज्यादा बदलने वाली है दो महीने के लिए। जब तक शनि महाराज वक्री के अवस्था में रहेंगे तब तक आपका जो कार्य क्षेत्र है अगस्त महीने से मजबूत होने जा रहा है। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आप यहां पर उपाय जरूर करिएगा। उपाय में आपको राहु को यहां पे मजबूत करना है। उसके लिए क्या उपाय करना होगा, आपको गेहूं का वितरण करना है, कंबल का वितरण करना है, यथाशक्ति जितना हो सके। साथ ही साथ आप ओम भ्रांग भ्रींग भ्रोंग सह राघवे नमः इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, या फिर आप शिव जी की स्तुति कर सकते हैं, गणेश जी की स्तुति कर सकते हैं। यहाँ पे यदि आप शिव जी की पूजा करते हैं तो राहु शिव जी को अपना गुरु मानता है, और राहु गुरु मानने की वजह से शिव जी की पूजा करेंगे सावन के महीने में तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा शुभदायी परिणाम मिलेंगे। कुछ न कुछ आपके साथ बड़ा होने जा रहा है, क्योंकि जब प्रेशर ज़्यादा पड़ता है तो गेंद भी बहुत लंबी उछाल मारती है। इसलिए आपको अब तैयार रहना है, क्योंकि आपके साथ कुछ अच्छा होने जा रहा है। राहु महाराज अब आपको अच्छा रिजल्ट देने जा रहे हैं, क्योंकि मार्च के पहले पहले ये आपको कुछ न कुछ अच्छा रिजल्ट देके फिर परिवर्तन करेंगे। यदि आपकी कुंडली में और भी कोई समस्या है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय श्री महाकाल। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो, स्वस्थ रहें, मस्त।